ग्रेटर फरीदाबाद के लोगों को अब खौफ के साय में नहीं जीना पड़ेगा। फरीदाबाद के पुलिस आयुक्त डॉक्टर हनीफ कुरैशी ने पुलिस पैट्रोलिंग वैन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। पिछले काफी दिनों से ग्रेटर फरीदाबाद के लोग अराजक तत्वों से काफी परेशान थे, जिसके लिए लोगों ने संबंधित अधिकारियों से कई बार शिकायत भी की थी। ग्रेटर फरीदाबाद में बढ़ते सड़क हादसों और असुरक्षा को लेकर हमारे संवाददाता ने फरीदाबाद पुलिस आयुक्त से बातचीत की।
फरीदाबाद पुलिस आयुक्त डॉक्टर हनीफ कुरैशी हमारे साथ मौजूद हैं, जिन्होंने नहर पार स्थित डीपीएस स्कूल में आज एक पेट्रोलिंग वैन को रवाना किया। सुरक्षा को चाक चौबंद करने के लिए डॉक्टर हनीफ कुरैशी फरीदाबाद पुलिस को लगातार स्मार्ट बनाने की बात कर रहे हैं और इसमें लगातार प्रयास भी कर रहे हैं। और इनका जो सबसे अहम मुद्दा रहता है यातायात को किस तरह सुचारू रूप से चलाया जाए, क्योंकि फरीदाबाद इस समय बहुत ही बड़ी यातायात समस्या से जूझ रहा है। क्राइम में इन्होंने बहुत कटौती की है, बहुत कामयाबी हासिल की है और अब इनका उद्देश्य है यातायात पुलिस को कैसे मजबूत बनाया जाए और साथ ही इनका यह भी कहना है कि आम जन भागीदारी इसमें ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो इस वक्त हम सुन रहे हैं हनीफ कुरैशी से हम बात करेंगे और जानेंगे कि ग्रेटर फरीदाबाद में लड़ रोज सड़क दुर्घटनाओं में कैसे हम कम आंकड़े कर सकते हैं और क्या वो एफर्ट्स हैं जो आम आदमी अपने करके इन सड़क हादसों में कमी ला सकता है। जी सर।
ट्रैफिक हमारे एक प्रायोरिटी है और उसके लिए हम लगातार काम कर रहे हैं। अभी हमारे लिए फरीदाबाद में सरकार ने डीसीपी ट्रैफिक अलग से भी पोस्ट कर दिए हैं, पूरन चंद पंवार। तो अब इसमें समस्या ये है कि हमने कुछ हॉटस्पॉट्स आइडेंटिफाई किए हैं जहाँ पे ज़्यादा एक्सीडेंट्स होते हैं। उनमें से ज़्यादातर पॉइंट्स नेशनल हाईवे पर हैं क्योंकि वहाँ कंस्ट्रक्शन अभी चल रही है दिल्ली आगरा रोड प्रोजेक्ट की। लेकिन कुछ पॉइंट्स ग्रेटर फरीदाबाद के नहर पार भी हैं। रोड इंजीनियरिंग एक ऐसा मुद्दा है जिसके अंदर ट्रैफिक पुलिस अकेले काम नहीं कर सकती है, साथ में जो सिविल अथॉरिटीज़ हैं वो भी काम करती हैं। हमारी डिस्ट्रिक्ट में एक रोड सेफ्टी कमेटी है जिसकी मीटिंग हर महीने होती है और उसके अंदर सभी डिपार्टमेंट, चाहे वो एमसीएफ हो, चाहे हुडा हो, चाहे एनएचएआई हो, पुलिस हो, हॉर्टिकल्चर, सभी डिपार्टमेंट उसके अंदर आते हैं और उसमें हम विचार करते हैं कि कहाँ-कहाँ पर जो समस्याएं हैं उनको किस तरह से दूर किया जाए।
साहब, आपने विदेश के तमाम मुल्कों में गए हैं, पढ़ाई के लिए गए हैं, यातायात व्यवस्था पे आपने उधर पे बहुत चीज़ें देखी होंगी, समझी होगी अपनी पढ़ाई के दौरान। क्या समस्या है जो हम दिन पे दिन आंकड़ों में लगातार बढ़ोतरी करते जा रहे हैं, हर मिनट एक सड़क हादसा दर्ज होता है और हम जान अपनी गंवा बैठते हैं। और विदेशों में जबकि आंकड़े कम हैं, उधर पे रोडें चौड़ी हैं, क्या-क्या ऐसी चीज़ें हैं जो आप बताइए कि उनमें और हम में कहाँ पे फ़र्क आता है?
देखिए, फ़र्क तो बहुत ज़्यादा है और फ़र्क दोनों तरफ से ही है। सिटीजन्स के तौर पर भी फ़र्क है और गवर्नमेंट के प्रयासों के तौर पर भी फ़र्क है। अगर मैं सिटीजन्स की बात करूं तो वहाँ पे रूल्स की कंप्लायंस बहुत ज़्यादा है।
लोग एक दूसरे को तरजीह देते हैं, दूसरे को पहले रास्ता देते हैं जाने का, खुद रोक लेते हैं। पार्किंग की बात होगी तो दूसरे को आगे आने देंगे, रेड लाइट्स को मानते हैं, गलत ओवरटेक नहीं करते, हेलमेट लगा के चलते हैं, सीट बेल्ट लगाते हैं, तमाम वो रूल्स मांगते हैं। हमारे यहाँ ये रूल्स की जो कंप्लायंस है वो कुछ कम है। दूसरी जो गवर्नमेंट की बात है उसमें सिविल सिविक एजेंसीज जो हैं रोड इंजीनियरिंग के काम में हमारे यहाँ काफ़ी कमी है। जैसे जेब्रा क्रॉसिंग्स का ना होना, रेड लाइट्स का ना होना, लेन मार्किंग्स का ना होना। लेन में चलना उचित है लेकिन अगर लेन ही नहीं होगी तो लेन ड्राइविंग का कोई मतलब ही नहीं रह जाता है। हाईवे के ऊपर बीच में कट्स ना होना, हाईवे से निकलने के लिए एग्जिट्स प्रॉपर तरीके से, नंबर्ड तरीके से बनाना, ये सब काम है जो हमें करने होंगे, न केवल नेशनल हाईवेज़ पर बल्कि स्टेट हाईवेज़ पर, बल्कि डिस्ट्रिक्ट रोड्स पर, विलेज रोड्स पर, हर रोड पर इस काम को करने की आवश्यकता है।
एनसीआरबी की रिपोर्ट बताती हैं कि सबसे ज़्यादा हादसे हाईवे के बजाय छोटी-छोटी सड़कें जो जिलों में होके गुजरती हैं उसमें ज़्यादा हादसे होते हैं, तो हमारी प्राथमिकता उनमें पहले होनी चाहिए। एक दूसरी समस्या है यातायात पुलिस में जवानों की कमी भी एक समझ में आती है, तो उसको कुरैशी साहब आप कैसे पूरी करेंगे?
देखिए, हमारे पास अभी करीब 5150 पद सैंक्शन है फरीदाबाद में, पोस्टेड सिर्फ करीब 3120 हमारे पास पोस्टेड है, करीब करीब 2000 जवानों की शॉर्टेज है। तो इसीलिए हर जो चौक है जहाँ पर हम ड्यूटी लगाना चाहते हैं, हम वहाँ पे ड्यूटी नहीं लगा पा रहे हैं। अगर हम चंडीगढ़ को देखें तो वहाँ पर जो पुलिसमैन की डेंसिटी है वो काफ़ी ज़्यादा है, दिल्ली में भी ज़्यादा है, हमारे यहाँ बहुत कम है वो। एक तो ये समस्या है, सरकार इसके लिए रिक्रूटमेंट अभी कर रही है और मुझे उम्मीद है कि बहुत जल्दी ये रिक्रूटमेंट का प्रोसेस जैसे ही पूरा होगा तो इसमें से फरीदाबाद को उपयुक्त शेयर मिलेगा तो हमारी स्थिति बेहतर होगी। लेकिन सिर्फ मैन पावर की कमी गिनाने से ही हम अपनी जिम्मेदारी से नहीं बच सकते हैं। जो एग्जिस्टिंग मैन पावर है वो कितनी इफेक्टिव है और वो कैसे काम कर रही है, उनके पास क्या संसाधन है, क्या मॉडर्न इक्विपमेंट उनके पास है जिससे कि वो उसको इफेक्टिवली यूज़ कर सकें, ये भी हमारे सामने एक चैलेंज है और इसके ऊपर भी हम काम कर रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद कुरैशी साहब हमारे साथ बातचीत करने के लिए और जन भागीदारी की एक अपील आपकी तरफ से लोगों के लिए कि यातायात नियमों को ना तोड़ें और कैसे हम अपनी ज़िंदगी को बचा सकते हैं।
देखिए, ये तो हमारे जैसे हम फरीदाबाद को, हरियाणा को सेफ बनाना चाहते हैं, सिक्योर बनाना चाहते हैं, ये हमारी एक साझी जिम्मेदारी है। जो सिटीजन्स हैं, मोटरिस्ट्स हैं, वो रूल्स को माने, हेलमेट पहने, सीट बेल्ट लगाएं, रेड लाइट फॉलो करें, और जो एनफोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, पुलिस एजेंसीज़ हैं, वो अपना काम कायदे से करें, अभद्र व्यवहार ना करें, रूल्स की एनफोर्समेंट के लिए काम करें, अवेयरनेस फैलाने के लिए काम करें। अगर दोनों पक्ष अपने अपने कामों को ठीक से करेंगे तो मुझे उम्मीद है कि एक्सीडेंट का जो हमारा डेटा है, एक्सीडेंट के आंकड़े हैं, वो बहुत कम निश्चित ही हो जाएंगे।